ये देख रहे हैं कि जहाँ पे भी गैर भाजपा की सरकार है वहाँ पे हर जगह में जांच एजेंसी के द्वारा हर मुख्यमंत्री या कोई भी विपक्ष नेता हो, सबके ऊपर में प्रताड़ित किया जा रहा है, ज़बरदस्ती करके आरोप लगाया जा रहा है।
हम लोग लड़ के लिए हैं झारखंड आंदोलन कर करके। हम लोग तहस नहस होने नहीं देंगे। हम लोग को जितना पूरा गांव-गांव में आदमी हम लोग निकलेंगे, जुलूस करेंगे कि निर्दोष को दोषी आप ठहराते हैं क्यों।
उसको यहाँ रहने नहीं देंगे BJP को, किस लिए रहने देंगे? झारखंड हम लोग को, हम लोग दादाजी तो अलग किए तो दादाजी को ही देंगे ना, किसी को थोड़े देंगे।
क्या आपको लगता है उन्होंने पैसा खाया?
नहीं खाया है, पैसा नहीं खाया, अच्छा आदमी है, वो सब गरीब दिखे लिए आए सरकार है। हेमंत बाबू हम मेरा भतीजा है, हेमंत सोरेन का सब हम लोग सब चीज़ का भलाई कर रहा है, सब चीज़ अच्छा कर रहा है, सब चीज़ गरीब दुखी के काम कर रहा है। ये झारखंड भी अलग कर कर दिया, उसके बाद लड़ाई कर दिया, उसके बाद इसका किस किस इसका कौन चीज़ इसका का यह है।
नमस्कार, मैं हूँ चित्रता सान्याल और आजकल Main Bhi Bharat की team Jharkhand में है और इस वक्त हम लोग रांची से करीब करीब 100 किलोमीटर दूर नेमरा गांव में आए हुए हैं। ये नेमरा गांव झारखंड मुक्ति मोर्चा के गढ़ माना जाता है। मेरे पीछे जो ये घर आप देख रहे हैं ये है शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन के पुश्तैनी मकान।
यहाँ के गांव वाले क्या समझते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि करप्शन चार्जेस, भ्रष्टाचार के मामले में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस गांव के लोगों से बातचीत करके हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ के लोग, आदिवासी समाज के लोग क्या समझते हैं, क्या हेमंत सोरेन सचमुच में भ्रष्टाचार उन्होंने किया है या वो ये समझते हैं कि उनके खिलाफ एक साजिश रची गई थी। केशव, ये बताइए कि जेएमएम की सरकार आ, जिस तरह से हेमंत सोरेन के खिलाफ भ्रष्टाचार का मामला लगा है, उनको गिरफ्तार किया गया है और उनके मुख्यमंत्री पद से उनको इस्तीफा भी देना पड़ा, इस पूरे मामले को आप किस तरह से देख रहे हैं?
जी। ये देख रहे हैं कि जहाँ पे भी गैर भाजपा की सरकार है वहाँ पे हर जगह में जांच एजेंसी के द्वारा हर मुख्यमंत्री या कोई भी विपक्ष नेता हो, सबके ऊपर में प्रताड़ित किया जा रहा है, ज़बरदस्ती करके आरोप लगाया जा रहा है। किसी अगर नहीं भी है तो भाजपा भाजपा लोगों ने क्या करते हैं कि कोई अपना सहयोगी से मदद के द्वारा ज़बरदस्ती को उसको पैसा दे करके या संगत ज़बरदस्ती में उसको जोड़ा जा रहा है और इस तरह से फंसाया जाता है। हर जगह देख रहे हैं, पूरा भारत में देख रहे हैं।
तो सोरेन परिवार तो आपके गांव से ही है, उनके बारे में आप क्या समझते हैं, क्या वो भ्रष्टाचार कर सकते हैं? क्योंकि पहले शिबू सोरेन के खिलाफ भी भ्रष्टाचार का मामला उठा था और हेमंत सोरेन के अगेंस्ट में भी करप्शन का केस है।
देखिए, यहाँ पे झारखंड में सबसे ज़्यादा आदिवासी बहुल क्षेत्र है और हम लोग भी आदिवासी हैं, मुख्यमंत्री जी भी आदिवासी हैं। तो हम लोग को ये लगता है कि इन लोगों को आदिवासी नेता आदिवासी आगे बढ़े नहीं पच पाता है। आदिवासी यहाँ पे नेता लोग को नहीं देखना चाहते हैं। अगर आदिवासी अगर आज के डेट में अगर आगे बढ़ने लगे, विकास होने लगे, इन लोग पढ़ लिख के आने वाला समय में कुछ अच्छा होने लगे, तो ऑटोमेटिकली फॉरवर्ड बहुत सारे ऐसा नेता लोग हैं जो पेट में दर्द होगा। और इन सब वजह से ही हमारे मुख्यमंत्री को बदनाम किया जा रहा है। जहाँ तक कि हम लोग जानते हैं कि मुख्यमंत्री इतना सरल और इतना कुशल नेतृत्व में सरकार चार साल बहुत अच्छा से चलाई। इतना कोरोना काल में आप देखे होंगे कई तरह यहाँ पे हमारे मजदूर भाई, हमारे सबसे ज़्यादा आदिवासी लोग भाइयों लोग बाहर में उधर राज्य में काम कर रहे थे, लेकिन मुख्यमंत्री जी वहाँ से अपना सारा काम धाम छोड़ के जितना झारखंड पूरा भारत में देखेंगे कि कोई नेता कोरोना काल में नहीं निकले हैं, लेकिन मुख्यमंत्री जी खुद से सारा कुछ मॉनिटरिंग करके सब मजदूर लोग को लाने का काम किया, तब जाके यहीं से पहल हुआ, तभी से बहुत अच्छा इनका लोकप्रियता बढ़ने लगा। इसी के कारण मैं इसको सोचा कि इसको गिराया जाए।
इन सबों से हम लोग को लगता है कि पूरा पूरी भाजपा का साजिश है।
तो भाजपा ये कहती है कि ज़रूरी नहीं है झारखंड के विकास के लिए वहाँ पे आदिवासी मुख्यमंत्री हो।
क्यों क्यों नहीं? यहाँ झारखंड तो हम लोग का है। हम लोग पूर्वजनों से आप देखेंगे, सत्रह सौ कुछ ईस्वी से देखेंगे, हमारे कई शहीद यहाँ पे बलिदान दिए, जो कि सब के सब आदिवासी हैं। और ये इंडिया का जितना भी है, जो हम लोग भारत का जो अंग्रेज़ों के साथ लड़ाई हुआ थी, वो भी देखेंगे तो फूलो झानो सिद्धू कानू कई तरह लोग हम लोग का बिरसा मुंडा तक शहीद हुए हैं। क्यों? इस चीज़ को भाजपा को जाननी चाहिए और सोच के हम लोग का पीढ़ी आने वाला समय से देखना चाहिए कि यहाँ के आदिवासियों में कितना ताकत है, जो कि हम अंग्रेज़ों के साथ में लड़ाई करने का साहसिक दिखाएं, जो कि हम लोग के पास कोई उस टाइम हथियार नहीं था। बस अगर हम लोग के उन लोग के जैसा पढ़ाई लिखाई अगर हम लोग को कई सारा अगर सुविधा दिया जाता तो हम लोग शायद बहुत आगे आज तक बढ़े हुए होते।
तो अगर पाँच तारीख को जो है बहुमत साबित करना है जेएमएम के सरकार को, चंपई सोरेन जी को मुख्यमंत्री पद में उन्होंने शपथ भी लिया है, तो अगर जेएमएम सरकार नहीं बना पाए तो झारखंड के आदिवासी समाज क्या करेगा?
ये बिल्कुल चंपैदा हम लोग हंड्रेड परसेंट हैं, उससे दो सौ परसेंट है इसमें कि वो बहुमत साबित करेंगे, क्योंकि झारखंड की जनता पाँच साल के लिए सरकार को चुने थे और भाजपा को तोड़ नहीं पाएंगे, जहाँ तक हम लोग का उम्मीद है। अगर तोड़ती भी है तो हम लोग ये जो गांव से लेकर के पूरा रांची से लेकर के आंदोलन करेंगे, एक आदिवासी समाज कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
क्या आपको लगता है कि जेएमएम के गठबंधन की सरकार ना चले, इस वजह से BJP की ये साजिश है?
देखिए, हम लोग का झारखंड में वो जो आदिवासी मुख्यमंत्री जो था उसको पेट में दर्द लगने लगा कि एक आदिवासी रहते हुए जब झारखंड में मुख्यमंत्री बना तो इसलिए उसका पेट में दर्द करने लगा। वो देख नहीं पा रहा है। जब वो बोल रहा है कि पूरा इंडिया मेरा है कि एक झारखंड एक, एक आदिवासी का राज है तो उसको भी लिया जाए, तो वो ईडी किया, सीबीआई किया, ज़मीन घोटाला किया, कहाँ कहाँ घोटाला किया, कोई घोटाला हुआ नहीं, लेकिन उसके ऊपर में दबाव दबाव चल रहा है। रघुवर दास जो पाँच साल मुख्यमंत्री था उसके बीच में कोई ईडी नहीं था, उसके समय में घोटाला नहीं था।
दूध के दूध ही था, पानी का पानी ही था उस समय। और ये घुस गया तो दूध और पानी खोजने लगा। एडी एडी जो ऑफिसर है वो सब आदमी के लिए है। अभी बीपोज का पोज में पेट में घुस गया है, निर्दलीय को अभी खोज खोज के दो निर्दोषी को निकाल रहा है। आज देखो हेमंत जी का है, मेरा बड़े भाई है, केजरीवाल के पास चला जाता है, कभी कभी ममता बनर्जी के पास चला जाता है। पहले देखिए छत्तीसगढ़ में था, अभी उसका सरकार हो गया, कोई अभी नहीं सीडी नहीं ईडी। नीतीश जी का पहले देखिए, पहले रोज ईडी रोज ईडी रोज ईडी शामिल हो गया तो बोले कोर्ट में सर इसका फाइलें नहीं मिल रहा है। हाँ, ये लोग ईडी करता है। ईडी किसी का पेट में घुसने वाला आदमी नहीं है, जो सच्चाई बात करो।
तो क्या आपको लगता है कि आ, BJP सरकार अगर आ जाए, क्योंकि BJP ने कहा है कि ज़रूरी नहीं है कि झारखंड के विकास के लिए किसी आदिवासी मुख्यमंत्री का होना।
देखिए, आदिवासी जो मुख्यमंत्री हम लोग का जो आज 2001 की कितना में जो हम लोग का झारखंड अलग हुआ है, उससे पहले उसका नाम क्या बोलते हैं, जो जो लिखा हुआ है, जो पहले दिल्ली में राज में पेश हुआ है कि झारखंड आदिवासी है। पहले में हम लोग का केंद्र में पास हुआ है कि हम लोग का आदिवासी कोटा है, आदिवासी का सीट है। अभी हम लोग का सीट छीनना चाह रहा है, इसलिए उसका पेट में दर्द है कि आधार किसी को जनरल कर देंगे कि कोई मेरा आदमी आ जाएगा। तो कैसे होगा? मारा हुआ आदमी को जिंदा कर सकता है तो ये भी होगा। एक बार मार देंगे आदमी को और जिंदा करो, तब हम लोग को आदिवासी सीट को दिया जाएगा।
तो आ, पहले भी आ, हमने देखा कि BJP के तरफ से, BJP की सरकार जब थी तब मुख्यमंत्री रघुवर दास को छोड़ के बाकी मुख्यमंत्री भी ट्राइबल्स थे, आदिवासी थे, पर किसी ने भी आज तक झारखंड की हिस्ट्री में पूरा अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए। इसकी वजह आपको क्या दिखती है?
देखिए, उस समय ये बात था कि पहले तो था बाबूलाल मरांडी, उसके बाद हम लोग का आदरणीय गुरुजी, उनके बाद ये क्या बोलते हैं अर्जुन मुंडा, उसके बाद मधु कोड़ा, उसके बाद ये रघुवर दास। उन लोग को जैसे आदिवासी के हित में उन लोग को दिखा नहीं चाह रहा है कि ये लोग कैसे बना पाता है कि आदिवासी ये मुख्यमंत्री, यही प्रॉब्लम है।
तो
उन लोग का कहना है कि मेरा पक्ष का आदमी रहता तो कोई अच्छा रहता। और एक चीज़ बता दे रहे हैं कि हम लोग का, मेरा हेमंत भैया ने बोला, सच कभी छिपता नहीं है, झूठ कभी भी छिपाएगा। हम लोग का झारखंड का जो पैसा बोल रहा है कि हम लोग का झारखंड का बकाया पैसा दे दीजिए, हम लोग आपसे कुछ लेन देन नहीं रहेगा। ये बोलता है तो फिर कुछ कुछ करता है। पहले ये बोलता है कि मेरा पोज में आ जाइए, दूध के दूध हो जाएगा, पानी के पानी हो जाएगा। देखिए, हम लोग लड़ के लिए हैं झारखंड आंदोलन कर करके। हम लोग तहस नहस होने नहीं देंगे। हम लोग को जितना पूरा गांव-गांव में आदमी हम लोग निकलेंगे, जुलूस करेंगे कि निर्दोष को दोषी आप ठहराते हैं क्यों? पहले पाँच साल के पहले ईडी आप कहाँ थे? उस समय ज़मीन घोटाला नहीं था, पैसा घोटाला नहीं था।
इस गांव में अचानक आपने देखा कि हेमंत सोरेन के खिलाफ भ्रष्टाचार बोला है, वो पैसा खा गया है और उसको गिरफ्तार कर लिया है, उसको मुख्यमंत्री पद से वो इस्तीफा दे दिया। तो आप तो इसी गांव के हो, इस यहाँ पे मकान भी है उनका, तो आप क्या समझते, क्या ये ठीक हुआ उनके साथ?
हाँ, उसका ठीक है, सब चीज़ ठीक है।
क्या आपको लगता है उन्होंने पैसा खाया?
नहीं खाया है, पैसा नहीं खाया, अच्छा आदमी है, वो सब गरीब दिखे लिए आए सरकार है। हेमंत बाबू हम मेरा भतीजा है, हेमंत सोरेन का सब हम लोग सब चीज़ का भलाई कर रहा है, सब चीज़ अच्छा कर रहा है, सब चीज़ गरीब दुखी के काम कर रहा है। ये झारखंड भी अलग कर कर दिया, उसके बाद लड़ाई कर दिया, उसके बाद इसका कि, किस इसका कौन चीज़ इसका का यह है से इसको इसको पकड़, हाँ पैसा, हाँ पीछा करने लगा, इसको कौन चीज़ के पीछा करना लगा ईडी। हाँ ये झारखंड में अब जे यहाँ झारखंड में वो आए के यहाँ बोलेगा तो हम लोग ना रहने नहीं देंगे उसको।
श्रीकांत जी, ये बताइए कि आपके गांव के गुरुजी हैं और हम देख रहे हैं कि अब जो हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री थे उन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगा के उन्हें गिरफ्तार किया गया, वो मुख्यमंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया।
हाँ। हाँ। हम्म।
क्या आपको लगता है कि हेमंत सोरेन पैसा उन्होंने लिया है या उनसे भ्रष्ट?
नहीं नहीं नहीं, हम नहीं जान रहे हैं। वो तो अच्छा आदमी था, हम उसके साथ हम क्लास प्रेम हम हम हैं।
मेरा भतीजा है, तो कैसे वो गलती करेगा? गलती नहीं किया है। भाजपा मान लीजिए ज़बरदस्ती कर रहा है, आरोप लगा दिया है ज़बरदस्ती। अच्छा काम किया था ये,
क्यों आरोप लगाया?
वो तो हम नहीं बोल पाएंगे ना, भाजपा बोल पाएगा, हम तो नहीं बोल पाएंगे।
तो क्या आपको लगता है कि आ, नहीं, क्या आपको लगता है कि जेएमएम की सरकार को हटाने के लिए BJP ने ये साजिश किया है?
खराब लगता है। नहीं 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 हटाने के लिए। हाँ
जेएमएम की सरकार को हटाने के लिए BJP ने ये साजिश किया है?
हाँ हाँ, BJP के सजेस्ट किया है,
क्या क्या किया है?
सजेस्ट किया है।
आपको लगता है BJP से हमारी बात हुई, उन्होंने कहा कि झारखंड के लिए जरूरी नहीं है कि कोई आदिवासी मुख्यमंत्री हो, क्या क्या ये ठीक है?
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ये वाला आदिवासी मुख्यमंत्री हो, उसी लिए मुख्यमंत्री था हेमंत सोरेन, तो BJP आरोप लगा दिया। ईडी सीडी से मान लीजिए इनको जांच किया, कोई भी रिपोर्ट नहीं दिया, सीडी भी रिपोर्ट नहीं दिया और वहाँ जांच भी नहीं निकाला और ज़बरदस्ती इसको फंसा दिया।
तो क्या आप चाहते हैं कि झारखंड में एक आदिवासी मुख्यमंत्री हो?
हाँ हाँ, एक
उससे क्या फायदा होगा?
उसको हम बोल पाएंगे कुछ हम लोग भाषा में, और कोई बड़ा आदमी बनेगा तो मान लो नहीं ना बोल पाएंगे, हम लोग भाषा में बोल पाएंगे।
क्या नाम है आपका?
सुखेश्वर सोरेन।
सुकेश जी, ये बताएं, आप आ, नेमरा गांव के हैं और शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन आप ही के गांव के हैं, तो उन पे हेमंत सोरेन जी पे जो इतना बड़ा आरोप लगा है भ्रष्टाचार का, जिसकी वजह से उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और उनको इस्तीफा देना पड़ा मुख्यमंत्री के पद से, इस इसको लेके आप क्या समझते हैं?
जी। गांव के जी। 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 इसको लेके हम समझते हैं ज़बरदस्ती कर दिया है, इसको ज़बरदस्ती में इसको फंसा रहा है,
ज़बरदस्ती आरोप लगा दिया है,
आरोप लगा दिया है,
तो आपको लगता नहीं है कि उन्होंने पैसे लिए हैं?
नहीं लिए।
नहीं लिया।
तो क्या आपको लगता है कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री को हटाने के लिए BJP ने ये साजिश रची है?
BJP ने अभी वही आरोप लगा दिया उसी को, BJP ने वही अभी गिरफ्तार करने के लिए कोशिश किया है।
क्या BJP चाहती नहीं है कि कोई आदि, आप सुनिए मेरी बात, क्या BJP नहीं चाहती है कि कोई मुख्यमंत्री आदिवासी समाज से हो?
नहीं, आदिवासी तो आदिवासी रहना चाहिए। झारखंड में अभी आदिवासी मुख्यमंत्री रहना चाहिए।
क्यों?
देखिए, आदिवासी अभी थी पूरा थी में है, अभी नीचे में है,
तो आपको लगता है कि अगर मुख्यमंत्री आदिवासी हो तो आदिवासी के कल्याण के लिए काफी काम होगा?
काम तो होगा तो अभी रहने देगा तब ना वो।
BJP के होते हुए तो हम लोग का सरना कोड तो, तो सरना कोड भी नहीं होने नहीं दिया।
आप इधर आइए, आप इधर आइए।
तो ये तो अपने BJP ही आरोप लगा दिया है, कुछ इसका कोई यह संबंध नहीं है। हम सुने थे समाचार में तो आठ एकड़ का ज़मीन का तो मालिक मान रहा है, वो वो गलत बात है। गलत बात करके भी, भी ये लोग फंसा रहा है तो कितना दिन फंसाएगा। हम लोग तो यही वाला चाहते हैं हम लोग कि उन लोग जल्द से जल्द उसका हम लोग निकाल लेंगे भी, और और भी है हम लोग के साथ, वो लोग भी निकाल लेगा।
तो क्या आप तो क्या आपको लगता है कि BJP Jharkhand में आदिवासी समाज से मुख्यमंत्री होना देना नहीं चाहती है?
नहीं चाहती है।
क्यों?
क्यों? इसीलिए तो हम लोग नहीं जान पा रहे हैं ना, किस लिए नहीं देना चाहता है, किस लिए नहीं। हम लोग इसीलिए तो हम लोग आदिवासी बुड़बक हो हुए गए, तो इसीलिए हम लोग बोल रहे हैं कि अभी ये सब मामला हो गया, किस लिए मामला हो गया, कैसे हो गया, कैसे नहीं हुआ। समाचार में देख रहे हैं तो, तो ऐसा वैसा करके फंसा करके उसको पूरा बड़ा बहुत बड़ा कलंक उसको चढ़ा दिया है, तो कैसे बताएंगे। जोहर जोहर झारखंड।
आ, हमारी हमारी जो है BJP से बात हुई तो उनका कहना है कि ज़रूरी नहीं है कि झारखंड का मुख्यमंत्री आदिवासी हो। इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
हम लोग झारखंड में आदिवासी हद से ज़्यादा है, तो पूरा झारखंड में पूरा पूरा आदिवासी है, तो उसको उसी को ही सपोर्ट दे रहे थे, उसी को ही सपोर्ट देंगे, नहीं तो किसी को सपोर्ट नहीं देंगे।
अगर BJP कोई आदिवासी मुख्यमंत्री लेके आए तो क्या करेंगे?
उसको उसको यहाँ रहने नहीं देंगे BJP को। किस लिए रहने देंगे? झारखंड हम लोग को, हम लोग दादाजी तो अलग किए तो दादाजी को ही देंगे ना, किसी को थोड़े देंगे।
तो अभी भी गुरुजी और सोरेन परिवार पे आपका विश्वास है?
विश्वास तो है ही है, तो हम लोग उसी उसी गांव में जन्म लिए हैं तो, तो उसी के ऊपर में भरोसा लेंगे, तो उसी अलग किया है और उसी को ही छोड़ देंगे तो हम कहाँ जिएंगे।
झारखंड भी अलग किया है।
झारखंड अलग किया, पहले बिहार था, बिहार से तो अलग कर दिया, तो अभी उसका उसका दुख तो हम लोग भी देखेंगे।